Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी इजी प्याज वाले पकौड़े और कढ़ी की रेसिपी अपने स्टाइल में जैसा मैं बनाती हूँ, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी इस रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए ना आपको लेना है एक बोल और इसमें आपको डालना है दही। तो मैंने यहाँ पे एक कप से कम खट्टी दही लिया हुआ है। आप खट्टी दही बनाएंगे तो कढ़ी बहुत अच्छी बनेगी। अगर आपके पास फ्रेश दही है ना तो आप क्या कर सकते हैं, इसकी क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। और कभी भी ना दही को फ्रिज से निकाल के आपको डायरेक्ट कढ़ी नहीं बनानी है, दो तीन घंटे के लिए बाहर छोड़ दीजिए, उसके बाद आप कढ़ी बनाइए। यहाँ पे आपको डालना है बेसन। तो आधा कप से मैंने कम बेसन लिया है, छना हुआ बेसन। अब आप ना दही और बेसन को अच्छे तरह से मिक्स कर लीजिए एक मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए दोनों चीज़ें बहुत ही अच्छे से आपस में मिल गई हैं, ये एक दूसरे से अलग नहीं होनी चाहिए। अब आपको इसमें डालना है धनिया पाउडर एक चम्मच और यहाँ पे हल्दी थ्री फोर टीस्पून डाला है मैंने। इन दोनों को भी यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। इससे ज़्यादा आपको यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे ऐड करना है पानी। तो यहाँ पे मैंने जिससे दही डाला है ना उसी कप से पानी डाल रही हूँ। एक कप मैंने डाल दिया है, एक कप डालते हुए यहाँ पे स्किप हो गया है। यहाँ पे टोटल आपको चार कप पानी डालना है। यहाँ पे अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा बेसन का बहुत ही पतला घोल बनके रेडी हो गया है। और अब आपको इसे साइड में रख देना है। तो अब हम इसके लिए तड़का बनाएंगे। तो इसके लिए ना आपको कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेना है। इसके बाद आप डाल दीजिए तेल। तो मैं यहाँ पर सरसों तेल का यूज किया है मैंने, इससे अच्छी कढ़ी बनती है। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद आप डाल दीजिए इसमें जीरा, एक चम्मच मैंने डाला है। यहाँ पे हम हल्का सा जीरे को ना क्रैकल होने देंगे। इसके बाद आप डाल दीजिए इसमें धनिया। साबुत धनिया को मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। एक बार आप भी डाल के एक बार ज़रूर बनाइएगा। और यहाँ पे आपको डालना है राई, थ्री फोर टीस्पून राई डाला है। कढ़ी में राई का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। इसको हल्का सा क्रैकल होने देंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पे आप लो रखें। लाल मिर्च डाल दीजिए तोड़ के। तो मैं यहाँ पे दो एंड हाफ यानी ढाई मैंने लाल मिर्च सूखी हुई डाल दिया है। इसको हल्का सा हम भूनने देंगे। यहाँ पे देखिए कलर चेंज हो गया है, तो आप हींग डाल दीजिए और यहाँ पे बारीक कटा हुआ आपको लहसुन डाल देना है। जो लहसुन की क्वांटिटी है ना आपको यहाँ पे ज़्यादा रखनी है, लहसुन का बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। यहाँ पे आपको लहसुन को अच्छे से पकने देना है जब तक ये ब्राउन कलर के ना हो जाए। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा करी पत्ता भी डाल सकते हैं, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अगर नहीं पसंद है तो आप स्किप कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए जो लहसुन का कलर है ब्राउन कलर का हो गया। आपको कच्चा नहीं रखना है, जब लहसुन का कलर अच्छा आता है तो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है दो छोटे साइज के प्याज को बारीक चॉप करके। यहाँ पे हम प्याज को भी इसके साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज को भी ना आपको हल्का ब्राउन कलर होने तक आपको इसे भून लेना है। तो प्याज हमारे यहाँ पे भून गया है। तो अब आपको बेसन को डालना है। तो जब भी आप बेसन डालें ना घोल को, तो आप एक बार मिक्स कर लीजिए, क्योंकि बेसन ना नीचे बैठ जाता है। तो यहाँ पे आप इसको भी यहाँ पे डाल दीजिए।
तो यहाँ पे देखिए हम इसे अच्छे तरह से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे ना बेसन अब हमारे बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, यानी कि जो घोल है वो गाढ़ा है। तो इसमें हम और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दो कप आपको और पानी ऐड कर देना है। टोटल हमने यहाँ पे छः कप पानी ऐड किया है। यहाँ पे हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब आपको क्या करना है ना, गैस की फ्लेम को लो करके आपको इसे पकने के लिए छोड़ देना है। बीच बीच में आप इसे थोड़ी थोड़ी देर पे इसे चलाते रहें। लो फ्लेम पे पकाएंगे तो आपकी कढ़ी बहुत ही अच्छे से पकेगी। तो जब तक ये हमारी कढ़ी पकती है ना, तब तक हम इसके लिए पकौड़े बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है प्याज छः छोटे साइज का, छील लिया है, एक बार वॉश कर लिया है। इसको अब आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पे दो पीसेस में कट कर लीजिए। इसके बाद आपको ऐसे पतले पतले स्लाइस में कट कर लेना है। यहाँ पे आप चाहें तो इससे भी छोटे पीस आप कट कर सकते हैं, पर इस तरह से हम बनाते हैं तो पकौड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है, लच्छेदार पकौड़ी बनती है। तो यहाँ पे हम पेटल्स को अलग कर लेंगे। ऐसे ही आपको सारे प्याज को कट करके एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो यहाँ पे आप डाल दीजिए हरी मिर्च, तो मैंने दो बारी कट करके डाला है। धनिया पत्ता, इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रखें, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। लहसुन एक चम्मच आपको ग्रेट करके या फिर पीस के डाल देना है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ छोटी चम्मच से सवा चम्मच धनिया का पाउडर और यहाँ पे आपको डालना है हल्दी, तो एक चम्मच मैंने डाल दिया है। इसके साथ ही डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे मैं डेढ़ चम्मच के लगभग छोटी चम्मच का यूज किया मैंने नमक, और यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। साथ ही में आपको डालना है यहाँ पे अजवाइन यानी कि कैरम सीड एक चम्मच, और यहाँ पे थोड़ी सी आपको डालना है वन फोर टी स्पून के लगभग लाल मिर्च का पाउडर, या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने यहाँ पे हरी मिर्च का भी यूज किया है। और अब आपको इसमें ऐड करना है बेसन। तो मैंने यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा कम मैंने बेसन लिया है, थोड़ा सा हम डालेंगे, इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। एक ही बार में आप पूरा बेसन ना डालें, बैचेस में डालें और इसे आप मिक्स करते रहिए। अभी मैंने यहाँ पे कोई पानी ऐड नहीं किया है। पहले बेसन को ना आप इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे एक कप बेसन डाल दिया है मैंने। अब आपको यहाँ पे डालना है थोड़ा सा पानी। यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगता है, मुश्किल से दो या तीन चम्मच पानी लगेगा। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप पानी लिया हुआ है, इसमें से आधा बच गया, यानी कि वन एट्थ कप ही पानी लगा है। और ये बहुत अच्छे से देखिए कंबाइन हो जा रहा है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे और पानी डालने की जरूरत पड़ेगी तो आप एक दो चम्मच और डाल के भी इसे मिक्स कर सकते हैं। तो हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। तो हम कढ़ी को भी चेक कर लेंगे। बीच बीच में ना आपको कढ़ी को थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते रहना है। तो यहाँ पे हमारी कढ़ी जो है अच्छे से बॉयल हो गई है। तो आपको यहाँ पे डालना है नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच नमक, इतनी कढ़ी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पे हम इसे मिक्स कर लेंगे। कढ़ी देखिए यहाँ पे गाढ़ी होनी शुरू हो गई है। मैंने इसे 10 से 15 मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। गैस की फ्लेम को आप लो ही करके पकाएं इसे। तो अब हम पकौड़े को फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ऑयल को गर्म कर लिया है। यहाँ पे हम गरम तेल में छोटे-छोटे बॉल्स डाल देंगे। यहाँ पे जितनी कढ़ाई में आए उसके हिसाब से आप यहाँ पे पकौड़े को डाल दीजिए। कुछ देर पकने के लिए इसे छोड़ दीजिए। इसके बाद आपको इसे टर्न कर लेना है। बहुत ही केयरफुली। गैस की फ्लेम को आप इसे लो मीडियम रखें और इसे आपको तब तक फ्राई करना है जब तक ये अच्छे सा कलर ना हो जाए और ये क्रिस्प ना हो जाए। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छे से क्रिस्प हो गया है, तो आपको ऐसे निकाल लेना है। और जो बाकी बचे हुए पकौड़े हैं उसको भी आप सेम फ्राई कर लीजिए। यहाँ पे ऑयल को आप अच्छे से निकाल लीजिए। इसके बाद आप इसे प्लेट में निकाल लीजिए। यहाँ पे देखिए बिल्कुल भी इसने ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं किया है, बहुत ही ड्राई हमारे टेस्टी पकौड़े बनके रेडी हो गए हैं। तो यहाँ पे जो हमारी कढ़ी है वो भी गाढ़ी हो गई है। कढ़ी को आप टोटल 30 से 35 मिनट के लिए बॉईल करने के बाद आपको यहाँ पे डालना है पकौड़े को। यहाँ पे आप जितने पकौड़े चाहें आप डाल सकते हैं और यहाँ पे हम इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे पकौड़े डालने के बाद ना आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, आप इसे दो से तीन मिनट के लिए इसे आप बॉईल कर लीजिए। बस हल्के से जो आपके पकौड़े हैं वो सॉफ्ट हो जाने चाहिए, बहुत ज़्यादा पका देंगे तो ये मैसी से हो जाएंगे। फ्लेम पे हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे पकौड़े आपके। तब आपको यहाँ पे डालना है धनिया का पत्ता, तो कटा हुआ हरा धनिया डाल का पत्ता डाल दीजिए, इससे बहुत बढ़िया लुक और टेस्ट आ जाता है।
कंसिस्टेंसी है ना बिल्कुल परफेक्ट है, ना पतली ना गाढ़ी, इससे ज़्यादा आप ना पकाएं और इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें। आप चाहें तो इसे रोटी के साथ या चावल के साथ खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी और चटपटी लगती है। अब चाहें तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं धनिया डाल के गार्निश करके, या फिर इसे आप और ज़्यादा टेस्टी और चटपटा बनाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं ना कि आपको पैन में डालना है थोड़ा सा तेल। मैंने यहाँ पे सरसों तेल का यूज किया है, आप चाहें तो घी का भी यूज कर सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाए तो आप इसमें ऐड कर दीजिए लहसुन। तो यहाँ पे लहसुन को बारीक चॉप करके डालना है आपको, तीन से चार लहसुन को। यहाँ पे हम इसे पकने देंगे जब तक ये ब्राउन कलर का ना हो जाए।
तो लहसुन हमारा बहुत अच्छे से पक गया है। आप चाहें तो यहाँ पे दो सूखी हुई मिर्च भी डाल सकते हैं अगर आपने कढ़ी चटपटी नहीं बनाई है तो। मैंने स्किप कर दिया है। और आपको यहाँ पे डालना है थोड़ा सा Kashmir red chilli powder. Gas को ऑफ करने के बाद ही आपको डालना है, नहीं तो आपकी जो मिर्च है ना वो काली सी पड़ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए कलर इसका बहुत प्यारा आ गया है। तो इसको हम डायरेक्ट डाल देंगे अपने कढ़ी के ऊपर। इसमें जो लहसुन होता है ना उसको खाने में बहुत बढ़िया लगता है, बहुत ज़्यादा क्रंची लगता है। तो इस तरीके से एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you, bye bye.